नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूं एक और नई वीडियो के साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा विषय है Democratic Participant Media Theory, जिसे हम Participatory Media Theory के नाम से भी जानते हैं। जी हाँ, लोकतांत्रिक सहभागिता का मीडिया सिद्धांत। जैसा कि आप जानते हैं, Media Theories की वीडियो सीरीज में इससे पहले हम Four Theories of Press के बारे में चर्चा कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत हमने authoritarian theory, libertarian theory, social responsibility media theory और सोवियत या कम्युनिस्ट Media Theory के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। Four Theories of Press के बारे में Wilbur Schramm, टीवी पैटरसन और F.S. Siebert ने अपनी पुस्तक Four Theories of Press में बताया। इसके बाद और दो theories वो हमारे सामने आई और इन दो theories को हम Democratic Participant Media Theory और डेवलपिंग नेशंस Media Theory के नाम से जानते हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे Democratic Participant Media Theory के बारे में। तो Democratic Participant Media Theory की शुरुआत हुई जर्मनी से और इसके जो सबसे बड़े समर्थक हैं या जिन्होंने इस थ्योरी के बारे में बताया वो हैं Denis McQuail, एक बहुत ही बड़े संचार वैज्ञानिक, कम्युनिकेशन साइंटिस्ट, कम्युनिकेशन थियोरिस्ट जिसे आप कह सकते हैं। उन्होंने इस थ्योरी का समर्थन किया और बहुत से वेस्टर्न कंट्रीज में इसकी शुरुआत हुई। जब एक वक्त ऐसा आया जब मीडिया पर कुछ औद्योगिक घरानों का, कुछ बड़े-बड़े कॉरपोरेट सेक्टर या कॉरपोरेट हाउसेज का उस पर एक तरह से एकाधिकार हो गया, उस पर मोनोपोली उसकी हो गई, तो इसके बहुत से नकारात्मक परिणाम सामने आने लगे। इसलिए जो Democratic Participant Media Theory है वो लोकतांत्रिक सहभागिता की बात करती है। यानी ये थ्योरी कहती है कि जो जनसंचार के माध्यम हैं, चाहे वो टेलीविजन है, रेडियो है, समाचार पत्र है, पत्रिकाएं हैं, उनमें सबकी भागीदारी होनी चाहिए और वो किसी एक बिजनेस हाउस, कॉरपोरेट हाउस या एक व्यक्ति विशेष के अंतर्गत वो सारी चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा होगा तो वो एक खास वर्ग की बातों को ही रखेगा सामने, या वो एक ही विचारधारा को आगे बढ़ाएगा और उसमें जो आम जन है उसकी भागीदारी कम होती जाएगी। Democratic Participant Media Theory जो मीडिया का बाजारीकरण है उसका भी विरोध करती है, क्योंकि अगर ये बिजनेस हाउसेज के हाथ में सिर्फ मीडिया रहेगा तो वो एक दूसरे से आगे बढ़ने की होड़ में पत्रकारिता के जो सिद्धांत हैं, जो जर्नलिज्म के प्रिंसिपल्स हैं, बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, उनको भूलकर जो बिजनेस के प्रिंसिपल्स हैं, जो हार्डकोर जो बिजनेस है, जैसे दूसरी चीजों का बिजनेस है, उसकी तरह मीडिया से भी वो डील करेंगे। और मीडिया जो है, जो इसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माना जाता है, जिसे वॉइस ऑफ the people के नाम से हम जानते हैं, जो लोगों की समस्याओं को रखने के लिए एक मंच है, जो एक लोकतंत्र को मजबूत बनाता है, वो कहीं ना कहीं कमजोर होता जाएगा। साथ ही जो ये थ्योरी है, ये जो सेंट्रलिज्म और जो ब्यूरोक्रेटाइजेशन जो मीडिया का है, इंस्टीट्यूशंस का है, मीडिया संस्थान का है, उसको भी उसका विरोध करती है कि एक तरह से केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए। आज आप देख रहे हैं, अगर हिंदुस्तान की आप बात करें तो बहुत से मीडिया हाउसेज ऐसे हैं जिनका अपना समाचार चैनल भी है, जिनका अपना समाचार पत्र भी है, उनका अपना रेडियो एफएम भी है, यानी वो मीडिया जगत में छाए हुए हैं। और बहुत से ऐसे मीडिया हाउसेज हैं कि अगर आप बात करेंगे तो जो बड़े बड़े समाचार पत्र और बड़े बड़े समाचार चैनल हैं, वो आठ से दस लोगों के हाथ में सारी चीज़ें हैं। तो इससे क्या होता है, इससे जो एक लोकतांत्रिक सहभागिता है, 130 करोड़ से भी ज़्यादा जो भारतीय हैं, उन सब का पार्टिसिपेशन मीडिया के कंटेंट में नहीं हो पाता है, उनको वो तवज्जो नहीं मिल पाती है, उनकी समस्याएं जो है प्रमुखता से मीडिया के द्वारा नहीं उठाई जाती हैं। इसलिए जो थियरी है ये डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन की बात करती है। क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जहाँ से इसकी शुरुआत हुई, जो बड़े कंट्रीज हैं, रिच और डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वेस्टर्न कंट्रीज हैं, वहाँ पे लोगों के पास संचार के साधन हैं, वो टेक सेवी हैं, वो तकनीक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तकनीक का जैसे जैसे प्रचार प्रसार हुआ, खासकर जो इंटरनेट का प्रचार प्रसार हुआ है, उससे आज हर हाथ में मोबाइल फ़ोन है, वो कंटेंट जनरेट कर सकता है। आज अगर आप देखते हैं, आप Social मीडिया के जरिए अपना कंटेंट जनरेट कर सकते हैं, आप एक सीधी भागीदारी कर सकते हैं मीडिया में उसका कंटेंट जनरेट करने में। तो सच में जो एक अल्टरनेट मीडिया की बात ये थ्योरी करती है, वो इंटरनेट ने मुहैया करवाया है। और ये थ्योरी भी यही कहती है कि जो मीडिया के जो एक तरह से अलग अलग जो माध्यम है, जो जनसंचार के माध्यम है, उन पे एक ख़ास वर्ग या कुछ एक लोगों का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। अगर उनका नियंत्रण होगा तो एक ख़ास वर्ग की ही बातें ऊपर रखी जाएंगी, उन्हीं की समस्याओं का शायद समाधान होगा और आम जन के हित जो वो दूर हो जाएंगे। तो जो अल्टरनेट मीडिया की बात ये सिद्धांत करता है, यानी अगर community radio, community television, regional media channels, local newspapers जिसमें इवनिंग डेलीज भी हैं, या छोटे छोटे शहरों से निकले वाले लघु समाचार पत्र हैं, या गवर्नमेंट के जो रेडियो हैं, पब्लिक ब्रॉडकास्टर हैं, जो कि आम जन से जैसे सीधी बात करते हैं, उसकी बात को प्रमुखता से रखते हैं। हिंदुस्तान का हम एग्जाम्पल दें तो एआईआर का जाल जो है पूरे हिंदुस्तान में फैला हुआ है। इसके क्षेत्रीय जो केंद्र हैं आकाशवाणी के, ऑल इंडिया रेडियो के जो रीजनल चैनल हैं, वहाँ के जरिए बहुत सी समस्याएं जो हैं जिनका समाधान होता है। हरित क्रांति में जो हिंदुस्तान में जो हरित क्रांति आई, उसमें रेडियो का बहुत बड़ा योगदान रहा और उसका जो योगदान, जो उसका प्रमुख कारण ये था कि रीजनल लेवल पे जो अलग अलग रेडियो जो सेंटर थे ऑल इंडिया रेडियो के, उन्होंने बहुत अहम भूमिका निभाई। जो मैसेज किसानों तक कन्वे किया जाना था उसमें बहुत अहम भूमिका उन्होंने निभाई। इसलिए जो क्षेत्रीयकरण है मीडिया का, उसका ये सिद्धांत समर्थन करता है, क्योंकि ये सिद्धांत कहता है कि अगर सिर्फ चंद लोगों के हाथ में मीडिया हाउस रहेंगे, अगर मीडिया के जनसंचार माध्यमों की बागडोर चंद लोगों के हाथ में रहेगी, तो ग्रास रूट लेवल तक और जो एक बात करते हैं हम, जो बहुलवादी प्लूरलिस्टिक हम जो बात करते हैं, वो कंटेंट में नहीं हो पाएगा और वो आम जन की आवाज़ मीडिया जो है नहीं बन पाएगा। इसलिए डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेंट थ्योरी जो है वो ये कहती है कि जो जनसंचार के माध्यम है, जनसंचार के जो साधन है, समाचार पत्र, रेडियो, मैगजीन, टेलीविज़न, उन पर केवल कुछ लोगों का अधिकार नहीं होना चाहिए, बल्कि आम लोगों से उसको जोड़ करके समाचार पत्र जैसे कम्युनिटी रेडियो है, वो एक खास कम्युनिटी की जो प्रॉब्लम्स है उनको एड्रेस करता है। कम्युनिटी टेलीविजन है, वो एक क्षेत्र विशेष की समस्याओं को एड्रेस करता है, उनका समाधान करने का प्रयास करता है। जबकि केवल राष्ट्रीय स्तर पर अगर मीडिया होगा तो उस खास रीजन की जो समस्या है उसको शायद ना उठा पाए। आज आप देखते हैं कि हिंदुस्तान में की जो राष्ट्रीय मीडिया है, जिन्हें हम राष्ट्रीय न्यूज़ चैनल के नाम से जानते हैं, नेशनल न्यूज़ चैनल के नाम से, उसमें क्या आपको पूरे भारत का प्रतिनिधित्व दिखता है? शायद नहीं। वो क्योंकि हमारी दिल्ली राजधानी है तो दिल्ली और दिल्ली के आसपास या इसके अलावा जो बड़े शहर हैं, चाहे मुंबई है, कलकत्ता है, तो वहाँ के जो बड़े बड़े जो शहर हैं उनकी समस्याएं या उनकी खबरें, उन प्रमुख शहरों में होने वाली घटनाएं जो हैं, उन्हीं को शायद ज़्यादा स्थान मिलता है बजाय कि दूर दराज के जो इलाके हैं। तो ऐसे में अगर community radio, community television, regional media, regional news channel, जैसा कि आपने देखा पिछले पंद्रह से बीस साल में काफ़ी आए हैं regional news channel, community radio भी आया है, तो इससे जो आम जन की आवाज़ है, आप देखते हैं कि उस अल्टरनेट मीडिया के माध्यम से एक प्रमुख मीडिया तक या मेन स्ट्रीम मीडिया तक पहुंच रही है और उनकी समस्याएं भी एड्रेस हो रही हैं। और यही आर्ग्यू करती है, यही चीज़ों की डिमांड करती है Democratic Participant Media Theory. तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने चर्चा की Democratic Participant Media Theory के बारे में। तो डियर स्टूडेंट्स, इसी तरह की कुछ और वीडियोस के साथ हम आपके बीच लगातार आते रहेंगे। आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।